ब्राट तो यू बाई टेक्नो स्पार्क 20 सीरीज स्मार्टफोन्स प्रियंका गांधी वाज्रा अहम भूमी का निभाती हुई नजर आ रही हैं 2022 के यूपी विधानसभा चुनावों में हार के बाद से ये लंबे समय के बाद होगा कि प्रियंका गांधी अगले 12 दिनों के लिए अमेठी के भुवे मौउ गेस्ट हाउस में डेरा डालने की उनके डेरा डालने की वज़ा अपनी पारिवारिक विरासत को बचाने और बीजेपी से अमेठी को वापस जीतने की सबसे बड़ी चुनावती है इस चुनाव प्रचार के अभियान की कमान प्रियंका गांधी ने खुद अपने हातों में ली हुई है और बूथ लेवल पर मैनेजमेंट एक एक खर पहुँचने की रणनीती साथ ही सोशल मीडिया आउटरीच से लेकर पूरा का पूरा एक बहु आयामी रणनीती बनाई हुई है इसके साथ ही उनका साथ देनी के लिए राय बरेली में भूपेश पगेल और अमैठी में आशोक कहलोत शामिल होने चार रही है प्रियंका गांधी 1999 से यानि कि जब उनकी मा सोनिया गांधी ने चुनावी राजनीती में पदारपन किया और अमैठी से चुनाव लड़ा तब से पार्ठी की प्रमुक स्टार पचार रख रही है अपने चुनावी भाषणों में प्रियंका अक्सर अपनी दादी और पिता के साथ चुनावी रेलियों के दौरान हुई मुलाकातों को याद करते हुए अपने भाषणों में जिक्र करती रही है BJP पर वो तीखे हमले करती हैं और PM मोदी पर समय समय पर उनके कटाक्ष अकसर वाइरल होते रहते हैं वैसे जब India Today ने उनसे सवाल किया कि उन्होंने इस बार चुनाव क्यों नहीं लड़ा तो उन्होंने जवाब दिया कि चुनाव अभियान का मैनेजमेंट फिर कौन करेगा हमें पूरे चुनाव मैनेजमेंट की देख रेक के लिए किसी की जरूरत है प्यांका गांधी के वहाँ प्रचार करने का फायदा ये है कि वो इन दोनों लोग सभाज सीटों और अमेठी को अच्छे तरह से जानती हैं वैं यहां की हर नुकड और कोने में लोगों के स्वभाब और पार्टी की ताकत और कमजोरी को अच्छे से जानती हैं वैसे ये उनके लिए एक लिटमस टेस्ट होगा क्योंकि उन्हें ना केवल हिंदी हार्ट लैंड के अंदरूनी इलाकों में अपनी पार्टी की विश्वस्नियता बचाने की चुनोती है 2019 में मिले अपने भाई राहुल गांधी को मिली करारी हार का बदला लेने का भी ये एक बड़ा मौका है उनके उपर इसीज का भी दबाव है नतीजे जो भी हो लेकिन कुल मिलाकर ये चुनाव दल्चस्प जरूर होने वाला है 2019 में होए लोगसभा चुनाव में प्रियंका गांधी ने यहां आखरी तीन दिनों में प्रचार किया था और नतीजों में पार्टी को बड़ा जटका लगा भाई राहुल गांधी को अमेठी में स्मिती इरानी सिहार का सामना करना पड़ा था पार्टी इंटर्नल रणनीती से वाकिफ एक नेता ने कहा पिछली बार हम इसलिए हारे थे कि लोग राहुल जी को नहीं चाहते थे हम खराब चुनाव मैनेजमेंट के चलते हारे थे लोगों में पार्टी के चुनाव प्रबंदकों के खिलाफ बहुत कुस्सा था जो हार की वज़ा बना हालाकि इस बार अमेठी पर खास फोकस है और राय बरेली में पार्टी का लक्षे राहुल गांधी के लिए जीत का अंतर वाइनार्ट से बढ़ा करने का है 2019 में राहुल गांधी ने केरल के वाइनार्ट में करीब 4,30,000 पोटों से जीत तर्श कर रिकॉर्ड बनाया था अब देखना होगा कि क्या अब की बार नतीजे एक चैसे आते हैं या उससे बहतर या फिर उससे खराब आपके हिसाब से इस बार क्या नतीजे होंगे 4 जून को जो सब के सामने आएंगे आपकी क्या राहा है इस बार देश में किसकी सरकार बनेगी क्या आपकी राय कमेंट करके बताएं ये वीडियो आपको कैसे लगी ये भी बताना न भूले और इस दर की वीडियो आगे पर देखने के लिए लोग से बचुनाथ जोड़ी तमाम बड़ी कबरों के साथ ब्रेट रहने के लिए आप देखते राही नियूस तक